अस्सलाम वालेकुम, मैं बतूल राजपूत, आप देख रहे हैं रेड जोन फाइल्स और मेरे साथ फ़हद हुसैन साहब मौजूद हैं। आज कुछ बहुत आम डेवलपमेंट हुई है, उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे आ, आ, पहले तो ये कि क्या फ़हद साहब ये सच है कि पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कुछ मुज़ाकरात होने के चांसेस हैं? ये बड़ी आम खबर है जिसके जिसकी हम चहमगोइयाँ सुन रहे हैं।
बिल्कुल, ज़रा क्विकली उससे पहले कि हम डिस्कशन शुरू करें, बतूल ज़रा नाज़रीन को ये भी बता दें कि आज क्या क्या हम बात कर रहे होंगे। एक तुम्हारी ये स्टोरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी आपने देखा कि जो chief of the army staff हैं, उन्होंने 20 जो वो लोग हैं जिनको सज़ाएं मिली थी मई नाइन के वाक़यात के में मुलव्विस होने के हवाले से, उनकी सज़ाओं को उन्होंने माफ़ कर दिया है, उनको रिहा कर दिया गया है। ये बड़ी डेवलपमेंट है और इससे जोड़ा जा रहा है कि कहीं कोई डील तो नहीं हो रही। तो आज हम बात करेंगे कि कोई डील वील हो रही है पीटीआई की और एस्टैब्लिशमेंट की, या जो है वो बात का बतंगड़ बनाया जा रहा है। दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट आज बतूल जो वज़ीर आज़म Pakistan मियाँ शहबाज शरीफ जो गए हुए हैं सऊदी अरेबिया, वहाँ पे क्या हुआ, ज़रा इस पर बात करेंगे और क्या वाकई में इस दौरे में से कोई ठोस चीज़ निकली है। और आखिर में बतूल एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है, Shahid Khaqan Abbasi साहब जो हमारे साहब का वज़ीर आज़म है, वो एक नई जमात बनाने जा रहे हैं। वो अंदर की कहानी क्या है और वो जमात क्या करेगी, ज़रा उस पर भी आज हम बात करेंगे, नाज़रीन के साथ कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे।
बिल्कुल
लेकिन पहले अगर आप जिस तरह आपने कहा था शुरू करें कि मामलात, ये जो इस वक्त का जो गर्म इशू है कि ये क्या हो रहा है, कोई डील वील हो रही है, क्या हो रहा है?
जी, ये जो रीसेंट डेवलपमेंट हुई है जी, और ये ये आपको लगता है कि ये सिंबॉलिक है जो लोगों को सजा गई है?
बिल्कुल, और ये देखिए बतूल, जो हमें इंडिकेशंस आ रहे हैं, जिस तरीके से तीन चार पांच मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हुई हैं, उनको जोड़कर तो ये एक तास्सुर बन रहा है, जिसकी वजह से है ये हर तरफ मीडिया में भी बात हो रही है कि क्या Pakistan तहरीक इंसाफ की तरफ एस्टैब्लिशमेंट का रवैया को नर्म होता जा रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ बातचीत के दरवाजे खुल रहे हैं, कुछ इंगेजमेंट हो रही है और Pakistan की सियासत में कोई नया मोड़ आने वाला है। ये चहमगोइयाँ तो हो रही हैं और और हर तरह हर तरफ से जो है वो ये कहा जा रहा है कि नहीं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो पक रहा है। तो अब ये क्यों हुआ, देखें ना हुआ देखें ना पहले तो ज़रा ये भी अब नाजरीन के सामने ही हम पेश करें कि ये तमाम तर जो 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 ये एक टॉपिक ऑफ डिस्कशन है, ये आया किधर से। अच्छा, इसमें दो तीन चीज़ें देखिए, पहले तो जब अदालत की तरफ से कुछ रिलीफ आना शुरू हुआ Pakistan तहरीक इंसाफ के लिए, जिस तरह के इमरान खान साहब के लिए तोशा खाना वाला जो मामला है उसमें और साइफर के हवाले से जो जो कुछ अदालत की तरफ से मामलात सामने आए, तो उससे लगा ये कि कुछ जो बड़ा एक सख्त रवैया था पीटीआई की तरफ, पूरे एक निज़ाम का, उसमें कुछ रिलीफ नजर आई। तो जाहिर बात है जब आपको पता है बतूल Pakistan में तो थोड़ा सा कोई मामला हो तो एकदम उस पर बातचीत शुरू हो जाती है, तो वहां से ये मामला शुरू हुआ कि क्या क्या चक्कर है, ये कोई कोई ढील दी जा रही है, डील के लिए कोई ढील दी जा रही है। तो पहला तो मामला वहां से शुरू हुआ। अच्छा, अभी ये मामला गर्म हो ही रहा था कि पेशावर में एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई, वो भी आपको याद होगा कि पेशावर में जो खैबर पख्तूनख्वा की जो गवर्नमेंट है, बशमूल चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर और उनके काबीना के लोग, उनको वहां पे जो पेशावर में कोर हेडक्वार्टर है वहां पे बुलाया गया, इनवाइट किया गया, इफ्तार पे इनवाइट किया गया, वहां पे वो गए, वो मीटिंग हुई। अच्छा, मामला बतूल जो है वो ज़्यादा जिसे कहते हैं कि वो र्यूमर मॉन्गरिंग तब शुरू हुई कि इस मीटिंग, जब ये मीटिंग हुई तो कुछ अनाउंस नहीं किया गया और ये खामोशी से मीटिंग हुई, लेकिन उसके बाद आपको पता है Pakistan में कोई बात ढकी छुपी तो रहती नहीं है, वहां से मामलात निकलने शुरू हुए, कुछ खबरें आनी शुरू हुई कि जी इस तरह वो पूरी की पूरी काबीना जो है वो कोर हेडक्वार्टर गई है, वहां पे उनकी कोई मुलाकात हुई है। जाहिर बात है सीनियर मिलिट्री लीडरशिप है सूबे की, और फिर इस तरह की खबरें आना शुरू हुई कि शायद जो है वो उनको जो है वो बड़ा कोई वहां पे काबीना की मीटिंग हुई है वहां पे जाके। बाद में जाहिर बात है जब ये बातें काफ़ी ज़्यादा जो है वो रिपोर्ट आना शुरू हो गई तो फिर मजबूरन जो है वो तहरीक इंसाफ के वहाँ के पी गवर्नमेंट के तर्जुमानों ने आके फिर सफाई पेश की कि बिल्कुल मीटिंग हुई थी और वो इफ्तार पे उनको इनवाइट किया गया था और वहाँ पे उनको सिक्योरिटी ब्रीफिंग दी गई। अच्छा, अब मामला ये इसलिए एकदम जो है वो उसने र्यूमर मॉन्गरिंग शुरू कर दी क्योंकि एक तरफ तो आप देख रहे हैं ना कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ किस तरीके से पीटीआई जो है वो वो यानी उसकी जो तनकीद है उसमें कमी तो नहीं आ रही, वो तो हर चीज़ पे जो है उन्हीं उन्हीं के ऊपर जो हमला कर रहे हैं। और उसके बाद अभी जो खान साहब ने बात की मैं उस पर आता हूँ। तो इस माहौल में पूरी की पूरी काबीना को केपी की जाके और मिलिट्री के सीनियर लीडरशिप से मुलाकात करना, जाहिर बात है वहां से भी कोई बातचीत शुरू हुई। और उसके बाद फिर आपने देखा कि जो लीडर्स हैं पीटीआई के, उन्होंने हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही कहना शुरू कर दिया कि जी खान साहब तो रिलीज होने वाले हैं, इस हफ्ते इस महीने जो है वो जेल से बाहर होंगे, उनको बेल मिल जाएगी, वो अवाम के सामने होंगे। तो वो बार बार जब ये कहना शुरू उन्होंने किया तो एकदम जो है वो जो कहते हैं कि where there there smoke there fire, कि जी लोगों ने कहा यार कुछ तो होगा कि मुलाकातें भी हो रही हैं, कुछ इनको रिलीफ भी मिल रही है, अदालतों से भी रिलीफ मिल रही है, मिलिट्री लीडरशिप से जो है ये बाकायदा बैठकर और मुलाकातें भी कर रहे हैं, और फिर ये भी कहा जा रहा है कि खान साहब आने वाले, तो एकदम ये इशू खड़ा हो गया कि जी को डील हो गई, डील हो गई है। अब उस अभी हम यही बात कर रहे थे बतूल कि ये अभी कुछ देर पहले जो डेवलपमेंट हुई है कि 20 जो लोग हैं उनको जो जो यानी उनको सजा हो चुकी थी, उनको रिलीज कर दिया गया है आर्मी आर्मी चीफ की तरफ से।
और और अब वो ये जो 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 कड़ी से कड़ी लोग जोड़ रहे हैं, अब तो इस पर और शोर मचना शुरू हो जाएगा कि देखा हम तो कह ही रहे थे ये तो मामला चल पड़ा है। तो ये वो तमाम इंडिकेशंस हैं जिनकी बुनियाद पे ये इशू खड़ा हुआ।
लेकिन फहद साहब, आपको याद होगा
अब इस पे हम इसको किस किसी जी जी जी
जी, आपको याद होगा कि कुछ हफ्ते पहले जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी और वो उसी वक्त हो रही थी जिस वक्त हम प्रोग्राम भी कर रहे थे और उसको हमने बड़ा तफसील से डिस्कस किया था, और उस वक्त भी ये बात हुई थी कि अब एक वाज़ेह पैगाम है कि किसी भी तरह की छूट नहीं दी जाएगी। और अगर हम ये थोड़ी देर के लिए एज्यूम कर दें कि एक फ्लेक्सिबिलिटी हो रही है तो उसकी क्या वजह हो सकती है, क्योंकि बैकफुट पे अब कौन गया है? अब अगर एज्यूम करें तो कौन बैकफुट पे गया है?
देखिए, बिल्कुल ये बड़ा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात है, लेकिन हम अगर क्रोनोलॉजिकली चलें तो जब ये सारा कुछ हुआ जिस तरीके से अभी मैं बयान कर रहा था, और ये बात इतनी बड़ी, यानी ये इसका एक इतना बड़ा एक मोमेंटम बन गया है सारे मामले का कि वाकई में जो है ये तो कुछ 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 इंगेजमेंट शुरू हो गई है और कोई रिलीफ मिलने वाला है। तो फिर एकदम आज हमें कई ट्वीट्स और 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 ज़राए से खबरें जो है वो आना शुरू हुई, और उससे हमें मेरे ख्याल में जब हम रीड ही कर रहे हैं ना, हम रीड कर रहे हैं कि मामला किस तरीके से चल रहा है, तो अब मिसाल के तौर पर देखिए हमारे कॉलीग हैं कामरान शाहिद साहब, बाखबर बाखबर सहाफ़ी हैं, उन्होंने आज ट्वीट की और वो ट्वीट अगर हमारे पास है तो हम लोगों को दिखा देते हैं। उसमें उन्होंने बिल्कुल शुरू में लिखा कि sources in the establishment have confirmed that no reconciliation will be done with any of the disruptive forces who are advancing the agenda of foreign players। यानी कि एस्टैब्लिशमेंट के ज़राए ने कहा है कि कोई किसी भी तरह की रिकंसिलिएशन या कोई ढील नहीं दी जाएगी उन लोगों के लिए जो जो बैरून मुल्क जो एजेंट्स हैं उनका एजेंडा जो है वो पुश कर रहे हैं। और उसी के बाद कामरान शाहिद साहब ने एक और भी ट्वीट कर दी जिस पर उन्होंने फिर कहा कि concerned sources have confirmed that neither any NRO being offered to the leadership of PTI nor the establishment is worried on any petty developments। यानी इमरान खान साहब को कोई एनआरओ, कोई रिलीफ नहीं दी जा रही। अच्छा, फिर नसरुल्लाह मलिक साहब बड़े रिस्पेक्टेड हमारे कॉलीग हैं और और इनकी भी खबर के पर इनकी गिरफ्त होती है, इन्होंने भी आज ट्वीट की इसी हवाले से कि ना डील ना ढील, फौजी क़यादत नौ मई वाक़यात की मनसूबाबंदी, सहूलतकारी और बाकायदा मुहिम के ज़रिए जहन साजी करने वाले के लिए कोई लचक का मुजाहरा करने को तैयार नहीं है। इमरान खान साहब की रिहाई और मुफाहमत दूर दूर तक फ़िलहाल दिखाई नहीं देती। अब इससे क्या हमें क्या अंदाज़ा हो? इससे ये अंदाज़ा होता है कि जाहिर बात है ये मामला इतना गर्म हो गया कि ज़राए की तरफ से ये खबर आई कि ऐसी कोई बात नहीं है। अब इशू असल में क्या है बतूल, कि हो क्या रहा है।
ये है वो इंपॉर्टेंट सवाल जो जो हर शख्स जो है वो जानना चाहेगा। अच्छा, इसको इस इस सवाल का जवाब देने के लिए हमें एक एक एनालिसिस करना पड़ेगा। वो एनालिसिस जो है वो वही उस तरीके से हमें करना चाहिए बतूल, जिससे क्लियर हो जाए कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। मैं आपके सामने दो उसकी उसके एस्पेक्ट्स आपके सामने रखता हूं। एक तो ये कि अगर ये तो उसकी वजूहात क्या हो सकती हैं, यानी लेट्स एनालाइज ना कि क्या क्या वजह हो सकती है। और दूसरा कि अगर डील नहीं डील नहीं हो रही तो वो क्यों नहीं हो रही। तो अगर आप इजाजत दें तो हम शुरू करें कि डील क्यों नहीं हो रही, अगर हो रही है तो क्यों हो रही है।
हाँ बिल्कुल।
अच्छा, अब देखें ना, पहली रीजन तो ये है, पहली रीजन तो ये है कि बतूल, जब इस तरह के फैसले होते हैं जिनके इतने हाई स्टेक्स होते हैं, तो वो पब्लिक जो आपके बयानात होते हैं या जो आपकी एक स्पिन होती है या जो आपका एक यानी कि सरकारी मौक़िफ़ होता है, उसकी बुनियाद पर नहीं होती। वो होती हैं जो hard reality on the ground है, जो ज़मीनी हकायक हैं, उनके उनकी बुनियाद पर इस तरह के फैसले होते हैं। और एक जो रियलिटी है बतूल, वो ये है कि Pakistan तहरीक इंसाफ को अवाम में बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल है। देखिए, पब्लिकली कोई जो मर्जी कहे, दिस इज़ अ फैक्ट. और इस्टेब्लिशमेंट जो है उसको अच्छी तरह मालूम है कि इस वक्त Pakistan तहरीक इंसाफ आर्ग्यूबली जो है वो Pakistan की सबसे मकबूल जमात है और इमरान खान साहब Pakistan के सबसे मकबूल लीडर हैं। अब ये अगर आप फैक्ट सामने रखें तो इस्टेब्लिशमेंट में जो भी रैशनल थिंकिंग डिसीजन मेकर है वो क्यों चाहेगा कि जो इतनी मकबूल जमात है वो उससे मुकम्मल तौर पर जो है एक कॉन्फ्रंटेशनल रिलेशनशिप में लॉक्ड रहे। ये पॉसिबल नहीं है ना। आपने आपने इस्टेब्लिशमेंट ने ये भी तो देखना है ना कि अवाम की नब्ज, अवाम की का सेंटिमेंट क्या है, उस सेंटिमेंट को सामने। तो अगर मैं अगर कोई ये सोचता है कि जी डील क्यों हो, तो उसमें एक वजह ये जरूर है कि एस्टेब्लिशमेंट भी देखना चाहती है कि भाई जो एक पब्लिक सेंटिमेंट है उसकी उसके अगेंस्ट जो है वो एस्टेब्लिशमेंट को नहीं जाना चाहिए, और कभी ऐसा हुआ भी नहीं कि वो जाए। It's not good for the institution. दूसरा देखिए, ये भी क्लियर बात है ना बतूल, इमरान खान साहब जेल में है ना, अगर कोई सोच रहा था कि वो जेल में बैठे हैं और जेल में बैठकर जो है वो वो बिल्कुल यानी कि वो टूट जाएंगे और वो ये कहेंगे कि जी बिल्कुल मेरे से कोई कुछ कोई दस्तखत करवा ले, मेरे से कोई कोई डील करवा ले, मैं करते तैयार हूँ, ऐसा नहीं हुआ है। आज कितने महीने हो गए, छः सात आठ महीने तो हो गए, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, ऐसा नहीं हुआ। और आपको याद है बतूल के आज से दो दिन पहले इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से बात करते हुए जेल में किस तरह के बयानात दिए थे? सख्त तरीन बयानात थे, और उन्होंने डायरेक्टली जो है वो एस्टैब्लिशमेंट की लीडरशिप को जो है वो आड़े हाथों लिया था।
तो वहां से तो कोई नजर नहीं आ रहा कि वो किसी भी तरीके से जो है, हाँ उनकी जमात का हाल जो है वो बाहर इतना अच्छा नहीं है, लेकिन वो तो अपनी पोजीशन पे डटे रहे हैं। और अगर कोई ये कहता है कि वो वहां पे रहते हुए शायद मजीद पॉपुलर हो रहे हैं, तो इसमें कुछ हद तक सच्चाई होगी, क्योंकि ये तो हमारी साउथ एशिया तारीख तो हमें बतूल यही बताती है ना कि जो सियासतदान जेल में जाता है वो फिर ज्यादा मकबूल होकर निकलता है, ये तुम्हारी तारीख बताती है। तो ये भी जो है वो I am sure के
और फहद साहब इसीलिए जी और और इसीलिए जो पीटीआई के रुफ़का और पीटीआई में काम करने वाले लोग हैं वो ज़्यादा टीवी के ऊपर कॉन्फिडेंट इंटरव्यूज़ दे रहे हैं।
जी जी
रऊफ़ हसन साहब ने क्या कहा है वो आपके जो तज्ज़िया है उससे मुताबिकत रखता है, वो सुनते हैं, फिर आप आगे बढ़िएगा। जी सुनवाएं। और इसके साथ इनका एक ये भी जुमला था फहद साहब कि इस्टेब्लिशमेंट के पास भी कोई ऑप्शन नहीं है इमरान खान से बात करने के अलावा, which is exactly your saying कि ये इसलिए हो रहा है।
अब देखिए ये उनका ये ठीक है, ये उनका ये ये उनका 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 ये उनका ये मौकफ हो सकता है, I don't have to agree with it, but ठीक है उनका ये मौकफ है, है। मेरे ख्याल में मजबूरी किसी तरफ नहीं है, लेकिन जब आप कैलकुलेशंस कर रहे हैं तो आपने ये देखना होगा कि क्या अगर इमरान खान साहब जो हैं वो जेल में रहें तो ज़्यादा जो जिस तरह निज़ाम चल रहा है उसके लिए बेहतरी है, या अगर वो certain terms and certain terms and conditions में जो है वो जेल से बाहर हों, क्योंकि अगर वो जेल से बाहर हैं तो जो एक जो प्रेशर बिल्डअप कर रहा है ना कि वो इतना जो एक पॉपुलर लीडर है वो जेल में बंद है, वो प्रेशर रिलीज हो जाएगा। तो ऑब्वियसली ये कैलकुलेशन तो होगी कि अगर उन्हें हम रिलीज करते हैं और अगर वो नॉर्मल तरीके से अपनी सियासत कर रहे हैं और उस उस कॉन्फ्रंटेशनल मोड में नहीं है जिसमें वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद थे, और अगर वो इस निज़ाम में रहकर सर्टन पैरामीटर्स के अंदर रहते हुए वो अपनी सियासत करने को तैयार हैं, उस निज़ाम को गिराने के लिए जो है वो एक नई कोई जद्दोजहद शुरू नहीं कर देंगे, तो शायद वो बेहतरी हो। तो ये वो ये वो कैलकुलेशंस हैं बतूल जिनकी बुनियाद पे अगर कोई सोच रहा है कि जी हमें डील करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, तो ये जो आर्ग्यूमेंट्स जो मैं आपके सामने दे रहा हूँ ये वो आर्ग्यूमेंट्स हैं जिनसे इस बात को तकवीयत पहुंचती है कि किसी ना किसी तरीके से अगर डील हो जाए एस्टैब्लिशमेंट में पीटीआई में तो बेहतर है। मगर अब जरा आ जाना क्विकली, वेरी क्विकली, कि वो कौन से रीजंस हैं जिनकी बुनियाद पे डील नहीं होगी।
जी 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 वेरी क्विकली फहद साहब, हमें हम, राना एहसान भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, तो मैं चाह रही हूँ कि आपका कंप्लीट हो जाए और उसके बाद हम उनको आप काइंडली इसको इसको जी जी
बिल्कुल हम उनसे बात, मैं मैं एक मिनट के अंदर कंप्लीट करता हूं। देखिए वो कौन से रीजंस हैं जिनकी बुनियाद पे डील ना हो, नहीं होगी। और देखिए सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रीजन तो ये कि इस वक्त अगर एस्टैब्लिशमेंट ने कोई डील करनी है या कोई एंगेजमेंट करनी है तो कभी भी वो पोजीशन ऑफ वीकनेस से नहीं करेंगे। Never, they have not come this far to to fritter away the advantage. देखिए इस टाइम अगर तो एस्टैब्लिशमेंट की पोजीशन ऐसी है कि they are they are bargaining from a position of strength, तो फिर तो बात हो सकती है। लेकिन अगर इस डील के नतीजे में ये तासुर आएगा कि जी इमरान खान साहब जो है वो हावी हो गए हैं, तो फिर ये एक डील ब्रेकिंग इवेंट होगा, पहली बात। दूसरा, अगर इस डील के नतीजे में जो इस वक्त की मौजूदा हुकूमत है वो कमज़ोर होती है तो मेरे ख्याल है फिर भी डील नहीं होगी, क्योंकि इस हुकूमत को यहाँ तक लाने में एस्टैब्लिशमेंट का ने बड़ा जोर लगाया है, बहुत अपना जो कैपिटल है उसको ब्लीड किया है, तो इट डजंट मेक सेंस कि वो इतनी जल्दी महीने दो महीने के अंदर उसी गवर्नमेंट को कमज़ोर करना शुरू कर दें जिसको लाने में उनके उनकी इतनी एफर्ट लगी है। और, और तीसरी चीज़ ये कि या तो ये है कि पीटीआई को पावर में आना हो तो फिर इस तरीके से मामलात आगे चलते हैं, लेकिन अभी तो मुझे दूर दूर तक कुछ नजर नहीं आ रहा, ये दिस इज टू अर्ली। तो इसलिए डील की जो बातें हैं मुझे उसमें इस वजह से जो है बहुत ज़्यादा सदाकत नज़र नहीं आ रही, क्योंकि लॉजिकली अगर आप एनालाइज करें तो इट डजेंट मेक सेंस। आखिरी बात बतूल, जो चीज़ मैं बिल्कुल समझ सकता हूं और जो कि बिल्कुल नेचुरल बात है और अगर ऐसा हो रहा है तो I will not be surprised. देखिए, Pakistan में एस्टैब्लिशमेंट का जो रोल है दिहाइयों से चल रहा है और वो हमेशा तब मुअस्सर रहा है जब एस्टैब्लिशमेंट ने पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में बीच में एक पोजीशन रखी हुई है, यानी दोनों तरफ उसकी आउटरीच इक्वली बराबर है, यानी कि जो अंपायर का रोल होता है हमेशा से रहा है। आपको याद है इमरान खान साहब भी कहा करते थे कि जी अंपायर की उंगली ऊपर उठने वाली है। अगर एस्टैब्लिशमेंट को ये लगता है कि जी हमारा अंपायर का रोल जो है वो कॉम्प्रोमाइज हो गया और अब हम एक प्लेयर बन गए हैं या हमें देखा जा रहा है कि हम प्लेयर हैं, हम दोनों साइडों के दरमियान एक रेफरी का किरदार अदा नहीं कर रहे बल्कि हम खुद प्लेयर बन गए हैं, तो then they would want to come back. इसलिए अगर कुछ हद तक टैक्टिकल लेवल पे पीटीआई से टीआई से एंगेजमेंट होती भी है और उसके नतीजे में एस्टैब्लिशमेंट का रोल थोड़ा सा बहुत ज्यादा प्रो गवर्नमेंट से दरमियान में आ जाता है, तो मेरे ख्याल में that seems logical to me. इसकी वजह से ऐन मुमकिन है कि कुछ चीजें जो हमें नजर आ रही हों उसके पीछे ये वजह हो। ये था कोई मुख्तसरन तज्जिया जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा था।
जी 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 फ़हद साहब, इस वक्त हमें राना एहसान साहब नून लीग से ज्वाइन करें, उनसे हम बात करेंगे। इसने सऊदी अरेबिया का विज़िट भी किया है, पाँच बिलियन डॉलर्स भी आने का इम्कान है Pakistan सरमायाकारी के मद में, इस हवाले से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया राना एहसान साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए।
बिल्कुल राना साहब, राना साहब अस्सलाम वालेकुम।
बहुत शुक्रिया जी। वालेकुम सलाम।
अच्छा, आज आप तो हम तो पहले तो अभी हम बात कर रहे थे ये जो एस्टैब्लिशमेंट की डील वगैरह की, एक तो क्विकली ज़रा उसमें बात कर लें फिर मैं आता हूँ, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर का जो सऊदी अरेबिया का दौरा है वो भी एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है, जिस तरीके से पाँच बिलियन डॉलर की का जो इन्वेस्टमेंट के की बात हो रही थी और उस, उसमें कुछ पेशरफ्त हुई कि नहीं। लेकिन क्विकली, वेरी क्विकली एहसान साहब ज़रा बताएं, ये जो एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान साहब की डील के हवाले से बातें हो रही हैं, आप क्या सुन रहे हैं? और गवर्नमेंट के लिए गवर्नमेंट चाहेगी कि कुछ हद तक जो है वो इंगेजमेंट हो जाए, पीटीआई को रिलीफ मिल जाए, जो लोग जेल में हैं वो बाहर आ जाएं और ताल्लुकात एस्टैब्लिशमेंट और और इमरान खान साहब के कदरन बेहतर हो जाएं, ताकि वो एक जो है वो इस वक्त निज़ाम निज़ाम में आकर और कोई रोल प्ले कर सके। गवर्नमेंट क्या चाहेगी कि ऐसा हो या ना हो?
देखिए, सबसे पहले तो खान साहब की सज़ा या उनको जो है सज़ा उनकी ख़त्म होना ये अदालती मामला है। देखिए, बाकी बात ये है कि पीटीआई इस वक्त दो धड़ों में बटी हुई है। एक वो लोग हैं जो पार्लियामेंट का हिस्सा है, जो केपीके हुकूमत का हिस्सा है, और वो समझते हैं कि अब हमें आगे बढ़ना चाहिए, हमें परफॉर्मेंस की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो नहीं जीते या खान साहब हैं जो जेल के अंदर हैं, तो उनकी ये कोशिश है कि तसादुम की, पोलराइजेशन की, लड़ाई झगड़े की फजा रहे। तो ये दोनों ये जमात डिवाइडेड है इन दो धड़ों के अंदर। अब गंडापुर साहब जब मिलते हैं हुकूम ऑफिशियल मीटिंग्स में तो वो बड़ी पॉजिटिव नोट होता है उनका, बड़ी अच्छी बातें करते हैं, लेकिन फिर उनको एक मीडिया के अंदर वापस आके तासुर ऐसा देना पड़ता है कि लड़ाई झगड़े का माहौल कायम है और उसके बगैर जो है वो कोई मामला जब तक उनकी मर्जी के मुताबिक चीज़ें सेटल नहीं होंगी खान साहब के मौक़िफ़ के मुताबिक तो आगे नहीं बढ़ेंगे। तो ये डिवाइडेड पीटीआई, हम तो देखें किसी के साथ डील होना या ना होना हम तो इसको बिल्कुल प्रमोट नहीं करेंगे, लेकिन अभी तक अगर आप देखें कि खान साहब की जो सियासत रही है उसके अंदर तसादुम के अलावा और कुछ नहीं नजर आया। आप अभी जब से ये हुकूमत बनी आप देख लें, आईएमएफ को खत लिखना, <clears throat> फिर जो वहाँ धरना दिया गया उनके दफ्तर के बाहर, फिर जीएसपी, फिर ओवरऑल जो इनका सोशल मीडिया जो स्टेट इंस्टीट्यूट्स के ऊपर जो एक नेगेटिव प्रोपोगंडा करता है, तो अभी तक कोई ऐसा तासर, और अब ईद के बाद ये कहते हैं जी हमने कोई लॉन्ग मार्च करना है, तो वो भी देखते हैं कि किस तरह की ये सूरत हाल डेवलप होती है।
हम्म।
बहरहाल हम समझते हैं कि खान साहब
लेकिन ये बात तो ठीक है ना राणा साहब के, राणा सनाउल्लाह साहब भी, अब राणा सनाउल्लाह साहब भी जो है वो ये यानी बाकायदा ऑन रिकॉर्ड कह रहे हैं कि जिस तरीके से खान साहब के ऊपर केसेस बनाए गए उनसे उनको मदद ही हुई है, कोई अगर प्रॉपर तरीके से उसको देखा जाए तो उन केसेस में कोई जान नहीं है। ये तो वो भी कह रहे हैं राणा सनाउल्लाह। तो ऑब्वियसली कोई एहसास तो हो रहा है गवर्नमेंट में कि जिस तरीके से इमरान खान साहब के ऊपर घेरा तंग किया गया है उससे सियासी तौर पर उनको फ़ायदा हो रहा है और शायद गवर्नमेंट को और इस्टेब्लिशमेंट को नुकसान हो रहा है।
देखिए, अब, अब जो जब उनको सज़ा हुई, हम तो हुकूमत में नहीं थे उस वक्त की जो प्रोसिक्यूशन थी वो परसू करी थी, तो वो मामला जो है अगर तेज़ी हुई, कोई चीज़ें स्किप हुई, तो डेफिनेटली उसका बेनिफिट उनको आगे जब ये हाई कोर्ट में चीज़ें चलेंगी मिल सकता है। लेकिन बहरहाल ये हुकूमत का मौक़िफ़ नहीं है। राना सनाउल्लाह साहब ने बिल्कुल ये बातें की हैं, एज एन इंडिविजुअल की हैं, ये पार्टी का मौक़िफ़ नहीं है, ना ये गवर्नमेंट का मौक़िफ़ है। उनका एक तज्जिया है, वो तज्जिया दे सकते हैं, इंडिपेंडेंट उनकी सोच है। बहरहाल हम तो समझते हैं कि खान साहब जो हैं वो गिल्टी रहे हैं, उन्होंने तोशा तोशा खाना हो या फिर ये जो साइफर केस है उसके अंदर बहुत सारी मेजर वायलेशंस की हैं, मुल्क को नुकसान पहुंचाया, मुल्क की जो स्टेट का ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसको वायलेट किया है, तो हमारा तो यही स्टांस है। बाकी देखें इंडिविजुअल
लेकिन माज़रत के साथ
हम्म
हमारी जमात के
राना एहसान साहब प्लीज़ एक नुक्ता रेज़ करने का मौका दीजिएगा। आप लोग पहले खाकान अब्बासी के बारे में, मिफ्ताह इस्माइल के बारे में भी ये कहते थे कि उनकी इंडिपेंडेंट राय है और ये पार्टी की राय नहीं है, और आगे जाके हमने देखा कि वो पार्टी का हिस्सा ही नहीं रहे, पार्टी को डैमेज तो हुआ। तो आप राना सनाउल्लाह के बयानात को फॉर ग्रांटेड कैसे ले सकते हैं? इससे पार्टी डैमेज तो होगी, हमने माजी में भी देखा है।
नहीं, देखिए फॉर ग्रांटेड तो बिल्कुल भी नहीं, लेकिन जो राना सनाउल्लाह साहब हैं उन्होंने एज एन इंडिविजुअल कैपेसिटी अपनी राय का इजहार किया है। जो पार्टी का मौक़िफ़ है, पार्टी इस वक्त हुकूमत में है, पार्टी जो है उसके स्पोक्स पर्सन जो हैं या जो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री है पंजाब में उसको उज़मा साहिबा चला रही हैं, ऊपर अता साहब चला रहे हैं, तो वहाँ से आपने इस तरह का मौक़िफ़ नहीं सुना। तो उन्होंने अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में ये बात की है। आप उनसे बिल्कुल सवाल पूछ सकते हैं कि उनके पास क्या इंफॉर्मेशन है या किस तरीके से वो अपना तज्जिया कर रहे हैं। बहरहाल हुकूमत की ये राय नहीं है, अगर होती तो हुकूमत के जो स्पोक्स पर्सन है या मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन जो है वो ज़रूर इस पर कमेंट करती, उन्होंने नहीं किया, तो इसको हम हुकूमत की राय या पार्टी का मौक़िफ़ नहीं लेते।
हम्म ओके, चलें अब थोड़ा सा सऊदी अरेबिया की ट्रिप के ऊपर आ जाते हैं। ठीक, थोड़ा सऊदी अरेबिया की ट्रिप पे आ जाते हैं। हम हमेशा सऊदी अरेबिया का जो दौरा होता है अहम होता है। मोहम्मद बिन सलमान जो क्राउन प्रिंस है वहाँ के, उनसे मुलाकात जब भी होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि हर हवाले से he is running the country over there. अच्छा, अब इस वक्त जो जो अनाउंस हुआ है, जो एलामिया आया है एहसान साहब, उसमें ये लिखा हुआ है कि जी पाँच बिलियन डॉलर का जो इन्वेस्टमेंट का जो मामला चल रहा है, उसकी जो इनिशियल जो है वो उसकी डेवलपमेंट्स हैं या इनिशियल जो जो भी उसका अग्रीमेंट है उस पर कोई पेशरफ्त हुई है। ये बड़ी अच्छी बात है, सऊदी अरेबिया ने हमेशा हमेशा Pakistan की मदद की है, तो ये इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि अगर इस तरीके से एक जॉइंट कम्युनिके में ये लिखा लिखा आता है तो it's it's good news. मगर ये इसमें कोई स्पेसिफिक चीज़ भी नहीं है। मैं चाहूँगा ज़रा आप मुझे एक्सप्लेन करें कि जब कोई एग्जैक्ट स्पेसिफिक चीज़ ना लिखी हो तो आमतौर पर रीड ये किया जाता है कि एक्चुअली हुआ कुछ नहीं है, लेकिन एक तरीके से पब्लिकली बस कहा जा रहा है कि जी बातचीत हो रही है। तो क्या ये इस दौरे में से निकला कुछ नहीं फिर?
ये देखिए, सबसे पहले तो ये दौरा कोई specific investment point of view से डिटेल मीटिंग्स के ऊपर नहीं था। As a prime minister tradition रहा है कि हमेशा पहला दौरा सऊदी अरेबिया का किया जाता है, इस चीज़ की निशानदेही करते हुए कि सऊदी अरेबिया के साथ हमारे कितने मजबूत ताल्लुकात हैं। एक तो इसको इस चीज़ को रीइंफोर्स किया गया और साथ अभी जो है उम्रे की अदायगी भी हुई, लेकिन बिल्कुल बहुत सारी जो पेंडेंसीज हैं उसके ऊपर बातचीत हुई। सऊदी अरेबिया ऑलरेडी बहुत सारी इन्वेस्टमेंट का प्लान रखता है, उसने इंटरेस्ट शो किया हुआ है, चाहे वो रिकोडेक हो, रिफाइनरी हो और सोलराइजेशन हो या दीगर बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं जिसके अंदर सऊदीज बड़े सीरियसली सऊदी गवर्नमेंट और उनके जो फंड्स हैं वो वो बड़ा सीरियसली इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो उनके ऊपर बिल्कुल बातचीत हुई है। लेकिन कोई नई अनाउंसमेंट्स नहीं है, वही जो पुराने एमओयूज हैं उनके अंदर बड़ा हमारी साइड पे काम होने वाला है, उसको हम अपनी साइड पे एक्सपेडाइट करेंगे और फिर सऊदीज जो है वो आगे बढ़ेंगे। तो उन्हीं इन्वेस्टमेंट्स को जो ऑलरेडी जहां उन्होंने अपना इंटरेस्ट दिखाया हुआ है उन्हीं को हम एक्सपेडाइट करने की तरफ बढ़ रहे हैं। इसके अंदर जो फाइव बिलियन डॉलर्स की बात हुई है, इसमें कोई नया प्रोजेक्ट नहीं है।
ये ये तो मेरे ख्याल में ये तो शायद हाँ ये तो आपके भी नॉलेज में होगा एहसान साहब के सऊदी अरेबिया जो है वो वो चाहता है कि Pakistan में इन्वेस्टमेंट करे। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं उन पे बात भी हुई है। ऑयल रिफाइनरी का आपको याद होगा, ग्वादर में लगनी थी, दस दस अरब डॉलर का वो प्रोजेक्ट था, बड़े साल से उस पर भी बात होती रही। अल्टीमेटली जो है वो मामला जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो ठप हो गया है। और उसमें एक जो प्राइमरी रीजन था वो यही था कि सऊदीज बार बार कंप्लेंट करते थे कि जी हम तो पैसे लेकर फिर रहे हैं, ये आप लोग ही हैं जो उनको उस तरीके से एक्सपेडाइट ही नहीं कर पा रहे, ये आपकी ब्यूरोक्रेसी है, ये आपका सिस्टम है जो चीज़ों को फॉलो अप नहीं कर पा रहा, जो फैसिलिटेट नहीं कर पा रहा। यानी यहाँ पे एक उल्टा उल्टा काम हो रहा था कि वो कह रहे हैं कि यार हम ये पैसे हमारे पास हैं, ये इन्वेस्टमेंट है तो ले लें, और हमारा निज़ाम, हमारा जिस तरीके से एक ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम काम करता है, हम उसको डिले करते जा रहे हैं, जिसकी वजह से अल्टीमेटली जो है वो नुकसान हमें हुआ। क्या इसको चेंज करने के लिए कुछ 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 हो रहा है, कोई डेवलपमेंट्स हो रही है, कोई इनिशिएटिव लिया जा रहा है, या कोई रियलाइजेशन है कि the problem is at our side?
देखिए फहद, आपने बिल्कुल सही आपने जो है इसके ऊपर बात की। एस I F C ने इन मामलात को टेकअप किया हुआ है और प्राइम मिनिस्टर इसको खुद मॉनिटर कर रहे हैं। बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स के अंदर होमवर्क हमारी साइड से होने वाला है और वो जब होमवर्क मुकम्मल होगा तो सऊदीज जो हैं वो फर्दर मूव करेंगे। तो उन इन चीज़ों के ऊपर प्राइम मिनिस्टर साहब ऑलरेडी दो से तीन मीटिंग्स कर चुके हैं और जितनी भी ब्यूरोक्रेटिक डिलेज थी या कोई अप्रूवल्स की डिलेज थी या कोई अगर कोई फीजिबिलिटीज हमारी साइड से कोई काम होने वाला था उसके ऊपर एक दो तीन मीटिंग्स प्राइम मिनिस्टर साहब ले चुके हैं, टाइमलाइंस दे चुके हैं, एक एक प्रोजेक्ट के ऊपर डिस्कशन हो चुकी है और बड़ी तेजी से हम इन मामलात के ऊपर आगे बढ़ेंगे। हम हम हमने एफडीआई को अट्रैक्ट करना है, ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स को दूर करना है। एसआईएफसी का मकसद ही यही है कि जीसीसी ममालिक से मेन जो फोकस है कि वहां से हम इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करें, तो बिल्कुल हम इस तरफ बढ़ रहे हैं और आने वाले चंद दिनों के अंदर इन्हीं जो हमें प्लेजेस मिल चुकी हैं, चाहे वो सऊदीज हैं, कतरीज हैं, यूएई है, वो सारे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। इनकी इन्वेस्टमेंट की बहुत सारी प्लेजेस मौजूद हैं, एमओयूज मौजूद हैं, इंटरेस्ट मौजूद हैं, तो उनको हमने रियलाइज कराना है और ये हुकूमत उसी तरफ बढ़ रही है।
और ये जो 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 दो तीन बड़े अहम जो चीज़ें आ रही है, बतूल अगर हमारे पास टाइम है मैं एक क्विकली सवाल कर लूँ और राणा साहब।
ठीक है, जी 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 प्लीज़।
बिल्कुल ब्रीफली बताइएगा कि जो जहाँ जहाँ पे गल्फ इन्वेस्टमेंट्स की बात हो रही है, चाहे वो सऊदी अरेबिया से हो, कतर से हो, यूएई से हो, जो हमारे एयरपोर्ट्स की को जो आउटसोर्स करने का मामला है, जो प्राइवेटाइजेशन के प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और, और, और दीगर जो बड़े बड़े इनिशिएटिव्स आ रहे हैं, उसमें गल्फ का तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। लेकिन ये राणा साहब, ये बातचीत बड़े अरसे से हो रही है कि जी गल्फ इन्वेस्टमेंट आनी है, लेकिन हमें स्पेसिफिकली आती हुई प्रोजेक्ट में कनेक्ट होती हुई नजर नहीं आ रही। ये डिले क्यों हो रहा है?
नहीं देखिए, मैंने जिस तरह आपको बताया कि मेरे ख्याल से कम अज कम भी there are a few dozen projects जो अपनी फाइनल स्टेजेस के ऊपर हैं। कहीं फाइनेंशियल कंसल्टेंट्स जो हैं वो हायर हो रहे हैं, हो चुके हैं, वो अपनी रिपोर्ट्स जो हैं वो मुकम्मल करने की तरफ बढ़ रहे हैं। जिस तरह इस्लामाबाद एयरपोर्ट की बात हुई तो वो अब अपने फाइनल स्टेजेस के ऊपर है, चंद माह की बात है कि हम इस डील को क्लोज कर देंगे। अब इसी तरह और भी जो दीगर सोलराइजेशन के प्रोजेक्ट्स हैं जहां हमें बड़ा डायरेक्ट इंटरेस्ट आया है और उन्होंने रिमाइंडर्स भी भेजे हैं कि हम इंटरेस्टेड हैं इन इन प्रोजेक्ट्स के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए। एक मल्टीपल मैं कह रहा हूं कि रिव्यू की गई है मीटिंग्स प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, जहां जहां बहुत सारी आप सही कह रहे हैं कि गवर्नमेंट ने उस तरीके से अपने एंड पे काम नहीं किया जहां उनको करना चाहिए था।
ठीक, हम्म
हमारे एंड पे ज्यादा बैकलॉग है जिसको हम दूर करने जा रहे हैं, तो ये इन्वेस्टमेंट जो है वो फिर रियलाइज हो जाएंगे।
हम्म ठीक
ठीक है, बहुत शुक्रिया राना एहसान साहब Programme में ज्वाइन कर रहे थे।
ठीक हो गया। राणा साहब बहुत शुक्रिया, thank you very much.
जी फ़हद साहब, हम ये देख रहे हैं कि गवर्नमेंट इंटरनेशनल लेवल पे तो डील कर रही है, लेकिन at the same time domestically problems उतनी ही ज़्यादा हैं। सो Pakistan में 48 बिलियन पर मंथ डेट में इजाफा हो रहा है, एनुअली 18 8.9 बिलियन है, which is 90% of the FBR's tax collection. तो ये आसान ये आसान नहीं है गवर्नमेंट के लिए।
बिल्कुल सही कह रही हैं, और ये इसीलिए जो है वो अब बातों का वक्त ख़त्म हो गया है और अब यानी ये हनीमून पीरियड ख़त्म हो रहा है और ईद के बाद अब अगर ठोस चीज़ें, ठोस रिजल्ट्स और स्पेसिफिक एक्शन नज़र ना आए तो फिर लोग बातें करना शुरू कर देंगे कि भाई वो जो गवर्नेंस है, वो डिलीवरी है, वो किधर है। तो ये ये बिल्कुल आप सही कह रही हैं। और इसी हवाले से मेरे ख्याल में अब कुछ पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स भी होने जा रही हैं ईद के बाद, उस पर भी ज़रा बात करें। शायद ब्रेक का हमारा वक्त हो रहा है, ब्रेक के बाद आके।
बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पे एक ब्रेक लेने के बाद वापस आएंगे तो हमारे गेस्ट मिफ्ताह इस्माइल साहब भी बड़े रेलेवेंट गेस्ट हैं, उनसे हम इन डील्स का भी पूछेंगे। और सुना है कि नून लीग के पुराने दोस्त अब नई पार्टियां बनाने जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। एक ब्रेक लेंगे, फिर वापस आते हैं। प्रोग्राम में खुश आमदीद, आप देख रहे हैं रेड जोन फाइल्स और मेरे साथ फ़हद हुसैन साहब मौजूद हैं। अपने नेक्स्ट सेगमेंट का आगाज़ करेंगे। मिफ्ताह इस्माइल साहब ने हमें ज्वाइन किया है एक बड़ी अहम और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट पे कि खाकान अब्बासी साहब, जिनके बयानात तो हम सुन ही रहे थे काफ़ी अरसे से कि वो एक नई पार्टी बनाएंगे और वो आज उन्होंने बाकायदा ऐलान भी कर लिया है, ईसीपी के साथ रुजू भी कर लिया है। इस पर हमने दावत दी है मिफ्ताह इस्माइल साहब को, बहुत शुक्रिया। जी फ़हद साहब।
जी, बल्कि बतूल, आज हमारी खुशकिस्मती है कि डॉक्टर मिफ्ताह इस्माइल हमें ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि आज ये बड़ी डेवलपमेंट है। बड़े अरसे से शायद शायद शाहिद साहब जो हैं वो ये बात कर रहे थे कि ये एक जमात तो उन्होंने बनानी है, उसकी ज़रूरत है। री इमेजिनिंग Pakistan के के नाम से एक पूरी एक, एक, एक आउटरीच भी शुरू हुई थी जिसमें डॉक्टर मिफ्ताह इस्माइल जो है वो पेश पेश थे। तो आज बाकायदा तौर पर वो जो जमात जिसका शाहिद साहब जिक्र कर रहे थे अब वो बनने को जा रही है। तो we are lucky that we are joined by Doctor Miftah. Ji doctor साहब, अच्छा अब ये जमात रियलिटी बन रही है, लेकिन सवाल यही उठता है कि ये जमात क्या करेगी, कैसे डिफरेंट होगी? आ, हमने देख लिया नई जमातों के साथ आईपीपी बनी, परवेज़ खटक साहब की जमात बनी, इलेक्टेबल्स की बुनियाद पे बनी, इलेक्शंस में जो है वो उनका जो हाल हुआ वो हमारे सामने है। तो आपकी जमात किस तरीके से मुख्तलिफ होगी?
देखिए फ़ाहद साहब, एक तो ये ऑर्गेनिक जमात है, ये जमात किसी की ईमा पे नहीं बन रही, कोई स्टैम्प के साथ नहीं बन रही। हम सब जानते हैं कि के पी के में जो पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस बनी थी या आईपीपी जो बनी थी वो किस तरह बनी थी और किस तरीक़ेकार से बनी थी। तो ऐसी कोई स्टैम्प हमारे ऊपर नहीं है। शाहिद साहब जो आज गए थे ईसीपी में, वो पहली मीटिंग करने चले गए थे ख़ुद और सारी चीज़ें मालूम कर ली है। अभी तो रजिस्ट्रेशन में भी टाइम लगेगा हमें, और हमने ये कहा है कि इंशाअल्लाह ईद के बाद थोड़े अरसे बाद, एक आध महीने, आज से समझ लीजिए छः हफ्ते के अंदर ये जमात को हम इंशाअल्लाह एक तरीके से लॉन्च करेंगे। This is a long long battle. हम ये समझते हैं कि ये तो बहुत ही एक नई जमात आएगी, Pakistan में 145 जमातें हैं, तो हमको अपना एक प्रोग्राम लेके आना है। हम ये समझते हैं कि जो तीन बड़ी पाकिस्तानी सियासी जमातें हैं उनमें ना ये सलाहियत है कि जो इस वक्त मुल्क की ज़रूरत है वो पूरी कर सकें, ना इनको इसका इदराक है कि मुल्क की ज़रूरतें क्या हैं और मुल्क कितना फंस चुका है, और कोई अवाम की बात नहीं करता है। वो तू तू मैं मैं लगी हुई है इनके दरमियान, एक जहाद का फसाद का एक एक समा फैला हुआ है। हम चाहते हैं कि लोगों की कोई बात करे, Pakistan में जो गुर्बत फैल रही है उसकी बात हो, जो पॉपुलेशन तेज़ी से बढ़ रही है उसकी बात हो, जो एजुकेशन नहीं मिल रहा हमारे बच्चों को उसकी बात हो, रोज़गार की बात हो, महंगाई की बात हो, वो आज कोई सियासतदान नहीं कर रहा, पार्लियामेंट भी मफलूज होकर रह गई है। तो वो हम बात करना चाह रहे हैं कि भाई इस Pakistan को पिचहत्तर साल में हमने वहाँ नहीं देखा है जहाँ पे कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह चाहते थे, तो अगले पिछहत्तर साल बेहतर हों। तो it's a long game, हम जानते हैं कि it's a long game, हम उसको ऑर्गेनाइज करेंगे पार्टी को और आगे लेके चलेंगे इंशाअल्लाह।
अच्छा, ये जो जमात है, जाहिर बात है डॉक्टर मिफ्ताह, हर पॉलिटिकल पार्टी का जो जो बैरोमीटर ऑफ सक्सेस है वो यही होता है, its ability to win elections, कि आप किस तरीके से कितनी सीटें निकाल सकते हैं और इख्तदार में आके फिर जो भी आपका रिफॉर्म प्रोग्राम है उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अब इसके लिए विनिंग पार्टी बनाने के लिए I agree with you कि it's a long game और अभी इलेक्शन भी नहीं होने जा रहे, तो आपको एक्चुअली एडवांटेज है कि अगर इलेक्शन तीन चार साल के बाद होते हैं तो आपको उतना वक्त मिल जाएगा। लेकिन इस पार्टी को इमीडिएटली इस्टेब्लिश करने के लिए आपको ऐसे लोग चाहिए, ऐसे नाम चाहिए जिनसे लगे कि इस पार्टी में वजन है। तो आपके और शाहिद खाकान अब्बासी साहब के अलावा और वो कौन से लोग हैं जो इस पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं?
सर, जिस दिन इंशाल्लाह लॉन्च करेंगे उस दिन सारे साथियों का नाम लेंगे। मैं आपको ये बता सकता हूँ कि हम लोगों ने किसी को अप्रोच नहीं किया, लेकिन बहुत सारे साथियों ने, दोस्तों ने हमको अप्रोच किया है। शाहिद भाई ने एक दो आ, बहुत आ, वो सीफ लगा रखी हैं, छलनियाँ लगा रखी हैं कि जिसके अंदर कॉम्पिटेंस भी ज़रूरी है और इंटेग्रिटी तो बहुत ही ज़रूरी है। आ, लेकिन मैं इस बात को खुशी से कह सकता हूँ कि सरदार मेहताब अब्बासी से हम कांटेक्ट में हैं। आ, आप जानते हैं कि मुस्तफ़ा नवाज़ भी हमारे साथ ही हैं। शुरू से हाजी लश्करी रईसानी और ख्वाजा मोहम्मद होती के पी से जो हैं वो हमारे साथ थे। दीगर हमारे दोस्त कराची में हमारे साथ हैं, लाहौर में हैं, फैसलाबाद में हैं। कुछ लोगों के नाम अभी मैं नहीं ले रहा हूँ, लेकिन जिस दिन हम इंशाअल्लाह ताला ये लॉन्च करेंगे तो आप देखेंगे कि जो 10-12 लोग, 15 लोग सामने फ्रंट के टेबल पर बैठे होंगे वो लोग ऐसे होंगे कि जो Pakistan की सियासत को समझते हैं, Pakistan के मसाइल को समझते हैं और जिनके ऊपर कोई अल्लाह की मेहरबानी से दाग नहीं लग सकता।
इनमें डॉक्टर साहब ऐसे भी लोग होंगे जो इस वक्त बाकायदा तौर पर Pakistan मुस्लिम लीग नून का हिस्सा हैं, जो गवर्नमेंट का हिस्सा हैं, जो काबीना का हिस्सा हैं, या जो पीटीआई का हिस्सा हैं, या पीपल्स पार्टी के मेन लीडरशिप का हिस्सा हैं, ऐसे लोग भी हैं?
फ़ाद साहब, अगर मुझे आप इजाज़त दे दें तो मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि ये हम जिस दिन लॉन्च करेंगे उस दिन ये नाम ज़ाहिर करेंगे। इस वक्त हम जो बात कर सकते हैं वो ये कर सकते हैं कि हमारी इस पार्टी का मकसद क्या है, और मकसद ये है कि Pakistan को जिस इस्लाहात की ज़रूरत है वो इस बारे में बात नहीं हो रही है। जिस मुल्क के अंदर 80 लाख बच्चे पैदा हो रहे हैं जिनको आज से पाँच साल बाद आपने स्कूल में डालना है, उसमें वो अस्सी लाख पॉपुलेशन की बात नहीं हो रही है। जिस मुल्क में दो करोड़ साठ लाख बच्चे स्कूल से बाहर हों उसके अंदर ये बात नहीं हो रही है। जो बेसिक बात है ना वो ये है कि एक पाकिस्तानी आदमी जो कि पढ़ा लिखा भी है, जो नौकरी करता है, पचास साठ सत्तर हज़ार रुपये कमाता है, वो ये सोचता है कि यार मैंने जो काम करना था अपनी तरफ से कर लिया, मैंने पढ़ाई भी कर ली, अब मैं नौकरी भी कर रहा हूँ, अब ये स्टेट की जिम्मेदारी है कि मैं ये साठ सत्तर हज़ार रुपये में अपने बच्चों का पेट पाल सकूं। आप डबल कर दें अगर कीमतें पे, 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 उसकी पावर की एक साल के अंदर, तो उस आदमी की तनख्वाह तो डबल नहीं हुई। स्कूल की फीसें अगर महंगी हो जाती हैं तो उस आदमी की तनख्वाह तो उस मुनासिबत से नहीं बढ़ी। तो स्टेट ने अपनी जिम्मेदारी फेल की है, स्टेट ने अपने वो काम नहीं करे जिससे कि कॉस्ट ऑफ पावर कम हो जाए, कि बिजली बनाने की कीमतें कम हों।
हम्म। हम्म।
स्टेट ने गलत फैसले किए हैं, गलत ईंधन से बिजलियां बनाई हैं, गलत सोर्सेस के साथ ईंधन लेकर आए हैं। आपके पास फॉरेन करेंसी की क्राइसिस हो जाती है तो रुपया डिवैल्यू हो जाता है, आपने बरामदात नहीं बढ़ाई।
हम्म।
तो हमारे हुकूमत की बहुत सारी गलतियां हैं जिसकी वजह से आज मिडिल क्लास पिस गई है। इसके बारे में हम बात करें।
जी जी ठीक है मिफ्ताह इस्माइल साहब, ये आपका नुक्ता आ गया। आप ये तो नहीं शेयर कर पा रहे कि आपके मज़ीद साथी कौन होंगे, लेकिन क्या आप ये बता सकते हैं कि आपके इस बारे में क्या राय होगी, चूँकि आप एक नई पार्टी बनाने जा रहे हैं कि Pakistan में तो ये मसला रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के बगैर आ, कोई पार्टी बड़ी पार्टी नहीं बन सकती। बहुत छोटी पार्टियां बनी हैं, इमरान खान के जो नाराज़ साथी थे उन्होंने पार्टियां बनाई, साबिक चीफ जस्टिस ने पार्टियां बनाई, पार्टियां तो नहीं कामयाब हो सकी। तो इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट को तो आप डिलीट नहीं कर सकते when you are making a party in Pakistan.
देखिए बतूल, जो इस्टेब्लिशमेंट ने जिन पार्टियों की इस इलेक्शन में भी सपोर्ट करी थी, अवाम ने उनको कितनी पज़ीराई दी है। आईपीपी और उसको पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस को छोड़ दें, जो बड़ी पार्टियां भी जो थीं, एमक्यूएम हो गई या मुस्लिम लीग हो गई, उसकी कितनी पज़ीराई हुई है इस इलेक्शन के अंदर इस्टेब्लिशमेंट के सपोर्ट के साथ। और इस्टेब्लिशमेंट ने जितनी मुखालफत करी है या, या, या स्टेट ने जितनी मुखालफत करी है पीटीआई की, आपने उनको सिंबल तक नहीं दिया, उनकी कैंपेन नहीं हुई, और फिर भी उनके लोग नब्बे लोग तो नब्बे पचानवे लोग तो ऑफिशियली जीत के आ गए। तो ये नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट की वजह से लोग आपको वोट देते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। हमारी मुल्क की आर्मी है, हमारे मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट है, हम इनसे कोई झगड़ा नहीं करना चाहते और ना कोई झगड़ा है हमारा उनसे। हम उनके साथ मिलकर काम करेंगे, लेकिन उनके लिए काम नहीं करेंगे जो कि दीगर पार्टियां कोशिश करती हैं। वो वो that is not that is not.
ठीक, ये आप ये आपने बहुत Clear clearly बता दिया है कि आप उनके साथ आ, काम करेंगे, उनके लिए काम नहीं करेंगे। I think this is the most important. जी फ़हद साहब।
तो उसमें अच्छा, तो उसमें फिर ये, ये यहाँ यानी फिर जिन जिन लोगों के तोपों के दहाने खुलेंगे वो ये जो तीन मेन स्ट्रीम पार्टीज हैं वो आपकी तनकीद का निशाना बनेंगे, क्योंकि ज़ाहिर ज़ाहिर बात है आपने अपने आप को किसी किसी जमात या किसी एक स्टेक होल्डर के अगेंस्ट तो फ्रेम करना है, किसी को तो आपने जिम्मेदार ठहराना है कि जो मुल्क जो जहाँ पे खड़ा है उसका जिम्मेदार कौन है। तो यानी उस उस जिम्मेदारी में फिर आप इस्टेब्लिशमेंट की तरफ जो है वो अपनी बंदूकें नहीं तानेंगे, बल्कि पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन और पीटीआई की तरफ तानेंगे।
देखिए, हम हम जो अगर इलेक्शन लड़ते हैं मिसाल के तौर पर, तो हम मेंबर्स ऑफ नेशनल असेंबली बनने के लिए इलेक्शन लड़ेंगे ना। हमारा लीडर जो भी होगा वो प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए इलेक्शन लड़ेगा। हम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनने के लिए तो इलेक्शन नहीं लड़ रहे। तो हम जो तनकीद करेंगे वो प्राइम मिनिस्टर के रोल की अगर तनकीद ज़रूरी है तो करेंगे। हम तनकीद बराए तनकीद नहीं करेंगे, हम किसी की ज़ातियात पे नहीं जाएंगे। और मैं तो सचमुच ये समझता हूँ कि ये तीनों पार्टियाँ जो हैं उसमें अच्छे लोग हैं और उसके अंदर सिंसियर लोग हैं जो उनके Pakistan के अच्छाई चाहते हैं। लेकिन मसला यह है कि जो उन्होंने कहा है वो उन्होंने नहीं किया। पीपल्स पार्टी को हमने 30-40 साल से देखा है कि हुकूमत में रहे हैं, सिंध में तो 20 साल से हुकूमत में हैं, लेकिन हमने पीपल्स पार्टी को तो हुकूमत में देखा है, लेकिन रोटी कपड़ा मकान कहीं नहीं देखा। हमने पीटीआई को 10 साल से केपी में हुकूमत देखी है, तीन साढ़े तीन पौने चार साल हमने हुकूमत वफाक में देखी है, लेकिन कोई बेहतर तब्दीली नहीं देखी है। हमने मुस्लिम लीग को इतने अरसे देखा है, लेकिन जब वक्त के वक्त आया तो हमने देखा कि वोट को इज्जत भी नहीं दी। तो ये अगर चीज़ें पूरी कर लेते पीटीआई, अगर बेहतर तब्दीली ले आते, अगर रोड पीपल्स पार्टी रोटी कपड़ा मकान दे देती, अगर मुस्लिम लीग वाले सचमुच वोट को इज्जत देते, उस वक्त नहीं जब इनको ज़्यादा वोट थे, लेकिन उस वक्त भी जब इनको वोट नहीं मिल रहा था उस वक्त वोट को इज्जत दे देते तो शायद हमारी पार्टी की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन जो मॉरल क्लैरिटी मिसाल के तौर पे मुस्लिम लीग के पास 2008 के बाद थी, वो इन्होंने खो दी है। पीपल्स पार्टी ने मतलब बातें बड़ी अच्छी करते हैं, लेकिन सच्ची बात है कि वो डिलीवरी नहीं करी है। आज Pakistan के चारों सूबों और आज़ाद कश्मीर को मिला लें, गिलगित बल्तिस्तान को मिला लें, तो सबसे अबतर हाल जो स्कूलों का है वो सिंध की स्कूलों का है। तो और जबकि वसाइल हैं इनके पास, तो बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं कि जहाँ पे ये सियासी पार्टियाँ जो हैं वो काम नहीं कर सकी। ये बात भी दुरुस्त है कि इस्टेब्लिशमेंट का बहुत इंटरफेरेंस रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन यही सियासी पार्टियां जो हैं यही इस्टेब्लिशमेंट का इंटरफेरेंस सॉलिसिट करती हैं ना, जब आउट ऑफ पावर होती है तो यही जाती हैं उनके पास। तो हमको इस सबको साथ लेके चलना है। हम तो ये बात करते थे कि सारे स्टेक होल्डर्स बशमूल जुडिशरी, बशमूल द इस्टेब्लिशमेंट, बशमूल सियासी पार्टियां, उलमा कराम, सब बैठे और राह तय करें कि मुल्क को किस तरह आगे लेके जाना है।
हम्म
और हम कहते हैं कि अब भी ये करें। बहुत बड़े सियासी लीडरान हैं, तो ये जय्यद लीडरान हैं, बड़े लीडर हैं, इन, इनके, इनको करना चाहिए ये कि ये अब सबको लेके बैठे के बैठे और आप एक राह तय करें कि मुल्क किस तरह लेके जाना चाहिए।
हम्म अच्छा, अब जब ठीक जब जब पार्टी आपकी, आपने तकरीबन कहा कि छः हफ्ते तक हो जाएगी, तो which means के we are talking sometimes ये अप्रैल का महीना गुजर गया तो मई में, मई के uh, आखिर तक जो है ये आप अनाउंस कर देंगे, तो उसके बाद फिर इमीडिएट स्टेप्स क्या हैं, किस तरीके से पार्टी बनेगी, फौरी तौर पर आप क्या उसकी उसकी जो तंजीम साजी है उसका कोई प्लान बना है, चारों सूबों में फोकस करेंगे, इनिशियल स्टेप्स और इनिशियल टारगेट्स क्या होंगे आपके?
देखिए, गुजारिश ये है कि पूरे Pakistan से लोग इंशाल्लाह होंगे। शुरू में जो भी एक, अब हम लोग आपस में बैठेंगे ईद के बाद तो बात करेंगे कि शुरू में मेरे ख्याल से एक एग्जीक्यूटिव कमेटी होगी, उसके बाद में you know post वगैरह बांटी जाएंगी। हमने एक ये फ़ैसला कर रखा है कि इसमें नेपोटिज्म नहीं होगी, कोई भी लीडर जो होगा, सदर होगा या जो भी होगा, वो या चेयरमैन नाम हो या जो भी हो, वो सिर्फ दो तीन साल की एक टर्म होगी और वो दो टर्म रह सकता है। यानी कि अगर मिसाल के तौर पे अब्बासी साहब पहले सदर बनते हैं तो वो छः साल सदर रहेंगे, उसके बाद कोई और शख्स होगा जो कि उनके ख़ानदान से नहीं होगा। आ, तो आ, तो इस तरह हमने एक नए लोगों को लेकर आना है। जैसे जमात इस्लामी में एक तसलसल चलता है कि लीडर आते हैं, मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह जितने भी जय्यद लीडर थे, और उसके बाद आज हाफिज़ नईम रहमान हैं, सिराजुल हक साहब थे, वगैरह वगैरह। मतलब लीडर्स हमारे यहाँ भी इंशाअल्लाह इस तरह होगा, नेपोटिज्म नहीं होगी, किसी एक ख़ानदान के ऊपर ये बोझ नहीं डालेंगे हम कि वही लीडरशिप करे, आ, क्योंकि हमने देखा है कि वो पीटीआई, वो सॉरी वो एएनपी हो या दीगर पार्टियां हों, जेयूआई, वो एक वक्त स्टेल हो जाती हैं लीडरशिप फैमिली की। तो और एक हमारा एजेंडा है, एक हमारा एजेंडा है, हम उसको सामने लेकर लोगों से बात करेंगे।
हम्म
अगर लोग समझते हैं कि हमारी बात ठीक है तो बड़ी अच्छी बात है, अगर वो वोट हमको देना चाहें, लेकिन अगर वोट नहीं भी देते, लेकिन मैं ये बात समझता हूँ और जो किसकी हमारी कोशिश है कि अगर हम ये बातें करेंगे Pakistan में तो शायद दीगर सियासी पार्टियां भी बात कर लें।
हम्म
मैं ना हूँ उसकी खैर है, लेकिन अगर Pakistan का इसमें चार चीज़ें सही हो जाती हैं तो वो बड़ी अच्छी बात है।
ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर मिफ्ताह इस्माइल, आपने हमें ज्वाइन किया।
ठीक ठीक है, बहुत शुक्रिया मिफ्ताह साहब ज्वाइन कर रहे थे। जी फहद साहब, we are left with two minutes, तो इसको कंक्लूड कुल बिल्कुल
बतूल, बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। जी बिल्कुल, हाँ, बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है और इसमें इसमें देखिए ये बहुत बड़ा चैलेंज है जमात के लिए। शुरू में तो उनको इलेक्टेबल्स के ऊपर बैंक करना पड़ेगा, इसलिए हम जानना भी चाह रहे थे और मेरे ख्याल में कुछ दिनों में नाम आने शुरू हो जाएंगे, तो शुरू में तो यही होता है। और इनको एडवांटेज जो है ना वो ये है कि इलेक्शंस अभी इलेक्शंस अभी करीब नज़र नहीं आ रहे, तो वो उनको टाइम मिल जाएगा। जो भी ये इनका मैसेज है, जिस तरीके से ये अपनी पार्टी को दूसरों से मुख्तलिफ दिखाना चाहते हैं, उसके लिए इनको टाइम मिल जाएगा, तंजीम साजी के लिए टाइम मिल जाएगा और फिर देखते हैं कि अपनी जगह कैसे बनाते हैं।
ठीक जी
ये तो मेरे ख्याल में हेल्दी डेवलपमेंट है और जितनी ज़्यादा जमातें आएंगी उतना ज़्यादा बेहतर है Pakistan की जमहूरियत के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल, जो वैरायटी ऑफ ओपिनियन है वो डेमोक्रेसी नपता ही है। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम देखने का। अल्लाह हाफ़िज़।